हेलो फ्रेंड्स, मैं कीर्ति अपने channel gardening with Kirti verma में आप लोग का हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, इस समय monsoon सीज़न चल रहा है। हमारे यहाँ अभी पाँच दिन से लगातार बारिश हो रही है फ्रेंड्स। तो इस मौसम में फंगस बहुत जल्दी लग जाते हैं हमारे प्लांट्स में और साथ ही साथ न्यूट्रिशन की भी कमी होती है, क्योंकि एक दो बारिश के बाद हमारे प्लांट्स के जितने न्यूट्रिशन हैं सब वो ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाते हैं। तो हमारे घर में ही कुछ ऐसा चीज़ मौजूद है जिसका इस्तेमाल करके हम अपने प्लांट्स को फंगस से भी बचा सकते हैं, साथ में उसे न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये है माचिस की तीली। तो ये माचिस की तीली बहुत काम की चीज़ है फ्रेंड्स, हमारे प्लांट के ग्रोथ में और उसे न्यूट्रिशन देने में दोनों में ये बहुत महत्वपूर्ण योगदान देता है। तो इस gardening हैक को आप अपने गार्डन में ज़रूर इस्तेमाल करें। ये जो तीली है उसके टिप पर जो मसाला लगा हुआ रहता है उसमें बहुत सारे तत्व मौजूद होते हैं। माचिस की तीली में पोटाशियम क्लोरेट, फास्फोरस, सल्फर, थोड़ी मात्रा में मैग्नीशियम और फेरिक ऑक्साइड भी होता है फ्रेंड्स। और जो फास्फोरस इसमें होता है वह रूट सिस्टम को बहुत मजबूत बनाता है और मैग्नीशियम जो है क्लोरोफिल को बढ़ाने में मदद करता है, जिससे हमारा प्लांट बिल्कुल हरा भरा बना रहता है फ्रेंड्स। और फास्फोरस, मैग्नीशियम और सल्फर मिलकर एक कीटनाशक के रूप में काम करते हैं जो हमारे प्लांट्स को कीटों से और फंगस से बचाते हैं फ्रेंड्स। तो इसका इस्तेमाल कैसे करना है तो चलिए मैं आप लोगों को आगे बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा चार इंच का पॉट है। अब इस पॉट में मैं छः ही तिली लगाऊंगी फ्रेंड्स। तो ये जो तिली का ऊपर वाला पोर्शन जो है जिसमें मसाला लगा हुआ है उसे मिट्टी में इस तरह से दबा देना है। उसका जितना मसाला वाला पोर्शन है सिर्फ वही दबाना है, बाकी को यूं ही छोड़ देना है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप सारे तिली को अपने प्लांटर में लगा लें। और जो ये जो मसाला वाला पोर्शन है दबाने से क्या होता है, जब हम पानी डालते हैं तो धीरे-धीरे घुल के हमारे प्लांट को मिलते रहता है। और इस गमले में मैंने तिली लगा दी, चलिए दिखाती हूँ आप लोगों को। देखिए मैंने लगा दिया फ्रेंड्स। अब ये जो मेरा पॉट देख रहे हैं बगल में, ये है लगभग सात इंच का पॉट। तो सात इंच के पॉट में मैं कितना लगाऊंगी, इसमें मैंने कॉस्मोस लगाया है, ये फ्लावरिंग प्लांट है फ्रेंड्स, दोनों फ्लावरिंग प्लांट में मैंने लगाया है। तो इस तरह से मैं इसमें दस तिली लगा दूंगी। दस से बारह तिली, सात से आठ इंच के पॉट में आप दस से बारह तिली लगा सकते हैं।
ये जो रूट है उसे थोड़ी दूरी पर लगाएँ फ्रेंड्स।
और इस तरह से लगाना है जैसा मैंने पहले बताया। और फ्लावरिंग प्लांट के अलावा आप अपने इंडोर प्लांट्स या शेड लविंग प्लांट्स में भी लगा सकते हैं, क्योंकि उस पर बहुत जल्दी फंगस का अटैक हो जाता है फ्रेंड्स, तो लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसमें लगभग दस लगाऊँगी फ्रेंड्स। आप दस इंच का पॉट अगर है आपके पास तो पंद्रह लगाएँ और उससे छोटा है तो दस से बारह लगाएँ। लेकिन उससे ज़्यादा बड़ा जो पॉट होगा, बारह इंच, चौदह इंच, इस सब में ये काम नहीं करता है फ्रेंड्स। ये छोटे पॉट साइज़ में ही ये काम करता है। और इस तरह से लगाने के बाद मैं छोड़ दूँगी खुले में, बारिश का पानी आएगा, पड़ेगा और ये जो मसाला इसमें घुलते जाएगा तो हमारे प्लांट को फंगस से बचाएगा, कीड़ों से बचाएगा, साथ ही साथ ये बूस्टर का काम करेगा। इसमें growth booster का काम करेगा फ्रेंड्स, इसमें अच्छी ग्रोथ होगी और फ्लावरिंग भी होगी। उसी तरह इंडोर प्लांट्स में भी मैं बता रही हूँ आप लोग को, ये मेरा आठ इंच का पॉट है, ये अरेलिया का मेरा प्लांट है। और देखिए बारिश के चलते कितना मिट्टी गीला हो गया है, तो इसमें फंगस लगने की बहुत संभावना है। इसलिए फंगस से बचने के लिए और इसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए मैं माचिस का तीली इस्तेमाल करूँगी फ्रेंड्स इसमें भी। और देखिए इस तरह से ये एक तरह का स्नेल है छोटा वाला, जो सारे पत्तियों खा लेता है फ्रेंड्स, बहुत हमारे प्लांट में नुकसान करता है, तो इससे भी आपको निजात मिलेगा, ये भी भाग जाएँगे ये तिलियों को लगाने के लिए। तो तिलियों को मेन जो स्टेम है उससे थोड़ा दूर पर लगाना है। तो ये मेरा लगभग नौ इंच का पॉट है फ्रेंड्स, तो इसमें मैं बारह लगा दूँगी। इस तरह पॉट साइज़ के अनुसार आप अपने गमले में तिलियों को इस तरह दबा दें। अगर छः इंच का है तो आप उसमें आठ लगाएँ फ्रेंड्स, चार इंच का है तो छः लगाएँ, आठ इंच का है तो आठ से दस लगा सकते हैं। तो इसमें मैंने बारह लगा दिया। इससे ज़्यादा बड़े गमले में आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, वो नहीं अच्छा रिजल्ट देगा फ्रेंड्स। तो छोटे ही पॉट साइज़ में आप लगाएं। उसके बाद क्या करना है, अगर बारिश का पानी आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो इस तरह से वाटरिंग कर दें। इसमें क्या होता है, जो मसाला होता है धीरे धीरे घुल के आपके पॉट के मिट्टी में मिलता जाएगा फ्रेंड्स। और उसके तीली में पोटेशियम क्लोरेट, फास्फोरस, सल्फर और मैग्नीशियम और फेरिक ऑक्साइड होता है, जो आपके प्लांट को न्यूट्रिशन भी देगा, साथ में फास्फोरस रूट सिस्टम को अच्छा करेगा और पोटेशियम जो है फ्रेंड्स फ्लावरिंग में मदद करेगा। और इसमें सल्फर जो है उसको और मैग्नीशियम कीटनाशक के रूप में काम करता है फ्रेंड्स, और मैग्नीशियम पत्तियों को हरा रखता है। अगर आप लिक्विड रूप में देना चाहते हैं तो इस तरह तिलियों को पानी में डाल दीजिए और आठ घंटे के लिए भिगो दीजिए। उसके बाद उसमें छान के उसे तिगुना पानी मिला के अपने प्लांट को दीजिए। तो इस तरह से तिलियों का इस्तेमाल आप अपने प्लांट के लिए अवश्य इस monsoon के सीज़न में करें, ताकि आपके
इस्तेमाल अपने समय करें। दस दिन पर उसको निकाल के देखें, अगर वो घुल गया है इसका मसाला तो आप उसे हटा के दूसरा लगा दें। तो इस तरह से आपके।
प्लांट बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे इन monsoon के सीज़न में फ्रेंड्स। बस यही करना है कि आप दस दिन पर निकाल के फिर दूसरा लगाएं और ये रिपीट हर दसवें दिन करें फ्रेंड्स, तो आपका प्लांट बिल्कुल स्वस्थ रहेगा, उसमें फ्लावरिंग भी होगी, अच्छी ग्रोथ भी होगी फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, बस आज के लिए इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। अगर मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Bye friends, take care, happy gardening.